Welcome दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे number format exception handling program in Java. That means अगर हमारे प्रोग्राम में नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन आती है तो उसको किस तरीके से हैंडल करते हैं। इससे पहले की वीडियोस में मैंने आपको arithmetic exception, NullPointerException के बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दिया और ऊपर आई बटन पर भी क्लिक करके आप उन वीडियो को फॉलो कर सकते हो। तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले क्लास बनाई, क्लास का नेम दिया एक्सेप्शन एग्जाम्पल। Then मैंने क्लास का ब्रैकेट ओपन किया एंड मेन मेथड बनाया public static void main string A R G S. Then main method का ब्रैकेट ओपन किया एंड ट्राई ब्लॉक के अंदर मैंने अपना कोड लिखा। तो उससे पहले मैं बता देती हूँ नंबर फॉर्मेटिंग या नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शंस क्या होती है। दोस्तों, अगर हम किसी स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस केस में क्या होता है, नंबर फॉर्मेटिंग एक्सेप्शन आती है। या हम किसी इंटीजर को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस केस में भी नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन आती है। एंड हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने कोड में एक स्ट्रिंग बनाएंगे एंड उसको हम क्या करेंगे, इंटीजर वैल्यू में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग का ऑब्जेक्ट बनाया एस एंड उसके अंदर मैंने एक स्ट्रिंग दी ए बी सी। Then मैंने यहाँ पे इंट लिखा I and integer dot parse int method लगाया। ये क्या करता है, स्ट्रिंग को जो है इंटीजर में कन्वर्ट करता है। ठीक है, एंड then मैंने यहाँ पे क्या किया, स्ट्रिंग का जो मैंने ऑब्जेक्ट लिख बनाया था वो मैंने यहाँ पे दे दिया, तो इसके अंदर स्ट्रिंग आ जाएगी ए बी सी। Then हमने ट्राई ब्लॉक का ब्रैकेट जो है क्लोज कर दिया। तो ट्राई ब्लॉक क्या करेगा, यहाँ पे एक्सेप्शन को फाइंड करके कैच को दे देगा एंड कैच ब्लॉक क्या करेगा, एक्सेप्शन को हैंडल करेगा। तो यहाँ पे देखिए कौन सी एक्सेप्शन आ सकती है, नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन। तो मैंने यहाँ पे लिखा NumberFormatException E, then मैंने जो है ब्रैकेट ओपन किया एंड इसके अंदर system dot out dot print L N में मैंने ई लिखा। Then उसके बाद हमने क्या किया, एक्सेप्शंस के बाद अपना एक कोड जो है यहाँ पे system dot out dot print L N के अंदर मैंने लिखा। तो जो है यहाँ पे एक्सेप्शन हैंडल कर लेगा हमारा कैच ब्लॉक एंड उसके बाद का जो भी कोड होगा ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले अपना प्रोग्राम कॉपी कर लिया कंट्रोल सी की हेल्प से। Then मैं यहाँ पे नोटपैड ओपन करूँगी। तो ये हमारा नोटपैड ओपन हो गया है। कंट्रोल we की हेल्प से मैंने यहाँ पे अपना प्रोग्राम जो है पेस्ट कर लिया है। Then हमारी ये जो क्लास थी एक्सेप्शन एग्जाम्पल के नेम से थी, ठीक है, तो हम फाइल में जाएंगे सेव एज में एंड यहाँ पे हम अपनी जो है फाइल का नेम लिखेंगे डॉट जावा से हम जो है अपनी फाइल को सेव कर लेंगे। ठीक है, ये हमारी फाइल जो है सेव हो गई है। नाउ अब हम इसे कंपाइल करेंगे तो सी एम डी ओपन कर लेते हैं। ठीक है, हमारा प्रोग्राम हमने डेस्कटॉप पे जो है सेव किया, तो C D desktop java C compile करेंगे प्रोग्राम को, क्लास का नेम डॉट जावा।
ये देखिए हमारा प्रोग्राम जो है कंपाइल हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है दोस्तों ये। ये देखिए हमारा प्रोग्राम जो है कंपाइल हो गया है। नाउ अब हम इसे रन करेंगे तो डॉट जावा और सी हम यहाँ से हटा देते हैं, तो यहाँ पे हमारा प्रोग्राम जो है रन हो गया। तो देखिए यहाँ पे एक्सेप्शंस आई है हमारी, जैसी प्रोग्राम रन हुआ है कौन सी एक्सेप्शन आई है, NumberFormatException for input string A B C. इससे जो है कौन सी एक्सेप्शन आई है, नम NumberFormatException, ठीक है। एंड उसके बाद का जो है यहाँ पे हमारा कोड एग्जीक्यूट हो गया है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे जो कैच ब्लॉक था उसने यहाँ पे एक्सेप्शन को हैंडल कर लिया है एंड उसके बाद का जो हमारा कोड था वो एग्जीक्यूट हो गया है। एंड दोस्तों ये था हमारा NumberFormatException का प्रोग्राम। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे array out of bound exceptions के बारे में, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा। साथ ही अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरीज हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, ठीक है। एंड दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आओ तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। Thank you so much.